दोस्तों जब किसी नदी की बात आती तो लोग इसकी सफ़ाई को लेकर जरूर सिकाइद करते हैं कि भार्त में नदीया का फीक गंदी रहती हैं लेकिन दोस्तों आप क्या जानते हैं कि भार्त में एक ऐसी नदी जो अपनी सफ़ाई की वज़े से जानी ही जाती है ये इतनी साब है कि इस नदी में नीचे पत्रों को राम से देखा जा सकता और दिखने में एक कांच की तरह है तो दोस्तों इस वीडियो में अगर मिस्तार से जनेंगे इस नदी के बारे में लेकिन दोस्तों उससे पहले आप से चोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार विजिट कर रहें तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन दबा दे ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकिसन सबसे पहले आप तक के पहुंच सके तो दोस्तों इस नदी की सफ़ाई का अंदाज़ा तो आप नीचे दी की तस्वीर से लगा सकते हैं और दोस्तों इस नदी का नाम है उमन गोट है दोसो उमन गोर्ट नदी को डोकी भी का जाता डोकी एक छोटा सा कस्पा जो भारते बांगलादेश से बोडर पर हैं ये सिलोंग से 55 किलमेटर हैं दोसो डोकी में भारत और बांगलादेश के बीचे ट्रेंड रूट है जहां से करेंटर गुजरते हो साथ ही मचोरों के लिए मस्लिफ पकड़ने का भी पसंदिता इस पोट है दोसो इसे भारत की सबसे साफ नदी माना जाता जो दिखने में काज की तरह दिखती इस पर चलने वाली नाव ऐसे लगती की हवा में तेर रही दोसो यह नदी यह गाउं मोईलन लोग से गुजरती इस गाउं की खास बात है कि साकसरता में यह गाउं का प्यागे नदी की सफ़ई भी आंके लोगों की सिक्सित होने का सबूत पैस करती यह एकवरियम की तरह साफ दिखती है तो दोस्तो फिलाल इस वीडियो में इतना ही दोस्तो इस वीडियो के बारे में आपकी जोबी रायों नीचे कमेंट बोक्स में जा करके कमेंट करके हमें जरूर बताएगा वो साथ दोस्तों इस वीडियो को लाइक वे शेयर करके चैनल को तुरुन से सब्सक्राइब कर दीजिएगा ताकि न्यू वीडियो की नोटिपेकरिशन सबसे पहले आप तक के पहुंच सके धन्यवाद दोस्तों हमारे साथ जूड़ रहने के लिए